हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है krystalall study channel पर। This side Pushpendra Singh, your mentor for history domain CUET 2024 के लिए। ठीक है, आज से हम Medieval History का अपना पूरा पूरा ये सीरीज स्टार्ट करेंगे, जिसमें मैं आपको चीज़ें सिखाऊंगा नोट्स के साथ और फिर एमसीक्यूज भी हम करेंगे। ये बच्चों आपके जो CUET जनरल टेस्ट का एक पेपर होता है उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। अगर आपने ये सीरीज़ देख लिया तो हिस्ट्री के क्वेश्चंस आपके कहीं जाने वाले नहीं हैं। मैंने ऑलरेडी मॉडर्न हिस्ट्री की पूरी प्लेलिस्ट 15 लेक्चर्स में कंप्लीट कर दी है, आप प्लीज़ उसको जाके एक बार देख लीजिए, उसकी प्रॉपर पूरी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। लेट्स बिगिन टुडेज पहला चैप्टर जो है हमारा tripartite struggle and the rajputs. तो Tripartite struggle से काफ़ी क्वेश्चंस बन सकते हैं और वही हम डिस्कस करेंगे। चलिए, Tripartite struggle क्या था? तो बेटा देखो, Tripartite struggle वो था कि, अ, नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया में, अ, एंशिएंट नॉर्थ इंडिया में मेनली और एंशिएंट पीरियड में क्या था, हर्षवर्धन एक रूलर थे, ठीक है, जो वर्धन डायनेस्टी थी, पुष्यभूति डायनेस्टी के नाम से भी जाना जाता है जिसको हर्षवर्धन। अब इनकी डेथ के बाद क्या होता है कि कोई भी एक इंपॉर्टेंट रूलर उस समय नॉर्थ नदर्न इंडिया में नहीं था, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक वैक्यूम सा क्रिएट होता है और उस समय के जो रीजनल पावर्स थी कहीं ना कहीं फिर उन्होंने, अ, उस वैक्यूम को फिल करने की कोशिश करी और उसी बीच एक इलाका था या फिर आप कह सकते हो एक एरिया जो बहुत ज़्यादा फर्टाइल माना जाता है, उसको कहा गया, उसका नाम था कन्नौज। अब कन्नौज जो लैंड था इसके लिए लड़ाई हुई तीन मेजर, अ, रीजनल पावर्स के बीच में, और ये इंपॉर्टेंट था जानना क्योंकि किसके किसके बीच ये लड़ाई हुई Tripartite struggle में। तो सबसे पहले आपके थे पालास, ठीक है, ये क्वेश्चन डायरेक्टली आ जाएगा कि हाँ, अ, कौन-कौन था वो, प्रतिहारास, पालास, प्रतिहारास और राष्ट्रकूट्स, राष्ट्रकूट्स, ये इन तीनों के बीच में ये पूरा पूरा struggle रहता है, इसलिए इसको नाम दिया गया पा-, Tripartite struggle. और इनमें से यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है कि Tripartite struggle किसके बीच हुआ था और किस चीज को लेके हुआ था। तो कन्नौज को लेके और तीन ये इंपॉर्टेंट रीजंस थे। लेट्स बिगिन। नदर्न इंडिया में क्या होता है कि हर्षवर्धन के बाद कहीं ना कहीं कुछ राजपूत जो पीरियड आता है, एक राजपूत बहुत ज़्यादा, अ, डोमिनेटिंग फोर्स बनते हैं नियरली अराउंड फॉर अराउंड 500 ईयर्स के लिए, ठीक है। और rajputs के बारे में हम अभी आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी right now we are discussing tripartite struggle. तो मैंने जैसा आपको बताया कि यहाँ पर तीन मेजर पार्टीज इन्वॉल्व थी। पहला था पालास, पालास के बाद हमारे पास यहाँ प्रतिहाराज, और प्रतिहाराज के बाद हमारे पास यहाँ राष्ट्रकूटाज। तो थोड़ा-थोड़ा इनके बारे में चीज़ें हमें जानना जरूरी है कि हाँ एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
तीन मेजर पावर्स थी, उनमें से पालाज इन द ईस्ट थे, गुज्जर प्रतिहाराज इन द नॉर्थ और राष्ट्रकूटाज इन द डेक्कन। अब इनके पीछे जो स्ट्रगल का रीज़न था वो था कन्नौज, जो कि कहीं ना कहीं माना जाता था कि बहुत ज़्यादा रिच प्रोविंस है और वहाँ पर सॉवरेंटी, मतलब as a symbol of sovereignty उसको देखा जाता था किसको, कन्नौज को, क्योंकि जो हर्षवर्धन था, हर्षवर्धन की जो कैपिटल थी वो कन्नौज थी। और आप यहीं से कन्नौज की इंपॉर्टेंस को समझ सकते हैं अगर आपको आज की डेट में इंडिया को देखना है, ठीक है। और इंडिया में जो जो पावर कहीं ना कहीं होल्ड करता है कौन, न्यू दिल्ली, जो पावर न्यू दिल्ली होल्ड करता है उस समय वही कन्नौज पावर होल्ड कर रहा था हर्षवर्धन के बाद से ही। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यहाँ आपको समझना कि कन्नौज की क्या इंपॉर्टेंस थी उस समय। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं पालास को। पालास का जो टाइम पीरियड था वो 750 से 1150 के आसपास था और इसकी कैपिटल क्या थी, मुंगेर। मुंगेर कहाँ पड़ता है, बिहार में पड़ता है। इसके फाउंडर कौन थे, गोपाला, जो कि 750 एडी में इसको स्टार्ट किया था जिन्होंने, गोपाला, ये इंपॉर्टेंट है। अगला नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है Dharmapala revived the Nalanda University and established Vikramshila University. तो नालंदा यूनिवर्सिटी को किसने रिवाइव किया था, धर्मपाला ने, और विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को किसने बनाया था, वो भी धर्मपाला ने, ठीक है। और succession by the Sena dynasty in Bengal, Jaydev Gita Govind was renowned court poet. तो जयदेव यहाँ पर उनकी जो एक आप कह सकते हैं कविता है या फिर किताब है जो है गीता गोविंद, वो जयदेव ने लिखी थी और वो इन्हीं के कोर्ट में रहा करते थे, ठीक है, पालास के कोर्ट में। And they were succeeded by Sena dynasty in Bengal. चलिए नेक्स्ट आता है हमारा प्रतिहारास। तो प्रतिहारा 730 से ये थे 750 से 1150, ये है 730 से 1036। इनको गुज्जर प्रतिहारास के नाम से भी जाना गया, ठीक है। और कहाँ पे इनका ओरिजिन होता है वो गुजरात और साउथ वेस्ट राजस्थान के आसपास। इनके जो मेन रूलर थे वो थे मिहिर भोज 836 से 882। Vishnu devotee adopting the title Adivara. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि आदिवरा का टाइटल किसने लिया था, तो आदिवरा का टाइटल मिहिर भोज ने लिया था। और ये कौन सी डायनेस्टी से थे, गुज्जर PRATIHARA DYNASTY से थे। राष्ट्रकूटाज, तो राष्ट्रकूटाज का टाइम पीरियड हमारा रहा है बच्चों 752 एडी से 973 एडी, ठीक है। और इसमें इसको फाउंड किसने किया था, दांती दुर्ग ने किया था। किसने फाउंड किया था, दांती दुर्ग ने इसको फाउंड किया था 752 से 756 एडी के बीच में, with the capital as Malkhan या फिर माल मालखांड इसको कहेंगे, ठीक है। और कहाँ पे है ये, कर्नाटका में पड़ता है राष्ट्रकूटास का। प्रोमिनेंट रूलर इनके कौन कौन से थे, Govind the third and Amoghavarsha, ये इंपॉर्टेंट रूलर्स माने जाते हैं। The rock cut temple of Kailash at Ellora was built by Krishna one. तो कृष्णा वन ने क्या बिल्ड कराया था, कैलाश Temple at Ellora. Ellora पे जो कैलाश टेंपल है किसने बिल्ड करा था? कृष्णा द फर्स्ट ने, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है अब हमारे आ, कुछ जो इंपॉर्टेंट रूलर्स थे other than these tripartite struggle, जिसमें ये सारे आपने देखा, तो उनमें से राजपूत रूलर्स में सबसे important one of the most important Prithviraj Chauhan थे, जिन पे सवाल बन जाता है, इसलिए यहाँ पर मैंने आपको ऐड करा दिया है कि हाँ ये आपको बच्चों इंपॉर्टेंट है, इसको आपको पढ़ना है। इनकी दो बैटल क्रूशियल बैटल्स होती हैं। फर्स्ट बैटल कहाँ हुई थी? फर्स्ट बैटल हुई थी फर्स्ट बैटल ऑफ तरायन के नाम से, ठीक है। और ये कहाँ पे हुई थी? तरायन एक जगह है वहां पर, फर्स्ट बैटल ऑफ तरायन 1191 में। और किसके बीच हुई थी? मोहम्मद मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी एंड पृथ्वीराज चौहान, ठीक है। इसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हरा दिया था। कौन से बैटल में? फर्स्ट बैटल ऑफ तरायन में। बट सेकेंड बैटल में क्या होता है कि पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं और सेकंड बैटल ऑफ तरायन को कौन जीतता है? 1192 में मोहम्मद गौरी जीत जाता है, ठीक है, मोहम्मद गौरी जीत जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट था। इसी के साथ अगर मैं आपको और ऐड करा दूं तो 1194 में जयचंद के साथ भी मोहम्मद गौरी लड़ता है, ठीक है, जयचंद के साथ। और इस बैटल का क्या नाम था? चंदवार इस बैटल का नाम था, बैटल ऑफ चंदवार। इसमें कौन जीतता है? मोहम्मद गौरी, और जयचंद हार जाता है, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था। The establish of Muslim rule over in North India followed these battles. इन्हीं बैटल्स के बाद कहीं ना कहीं मुस्लिम रूल इंडिया में एक ईजिली तरीके से इस्टेब्लिश हो सका। अब जयचंद और या फिर जयचंद ऑफ गढ़वाल, ये ये वही है जो मैंने आपको बताया, अभी ऐड कराया 1194 में, ठीक है। इनका बैटल किसके साथ हुआ था? मोहम्मद गोरी के साथ, and he was killed by Muhammad Ghori in the battle of Chandwar. Rana Kumbha of Mewar, ये भी एक इंपॉर्टेंट रूलर है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये मिडिवल के रूलर थे, लेकिन राणा कुंभा इज इंपॉर्टेंट, तो मैंने यहाँ पर राजपूत में भी ऐड कर दिया गया है, ठीक है। Notable ruler who defeated Muhammad Khilji and erected the town of victory Vijay Stambh at Chittor. In Chittor में इन्होंने विजय स्तंभ बनाया था। किसने बनाया था विजय स्तंभ? राणा कुंभा ने। राणा विजय स्तंभ किसने बनाया था? राणा कुंभा ऑफ मेवाड़। और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट राजपूत की जो सबसे ज़्यादा अगर आपको डायनेस्टी किसी की देखना है जो कि ब्रेवियस रही है, ब्रेवरी से भरी हुई, तो वो मेवाड़ डायनेस्टी रही है, जिसमें बहुत बड़े बड़े रूलर्स आए, जैसे कि राणा कुंभा थे। राणा कुंभा के बाद आप देख सकते हैं राणा सांगा, ठीक है, राणा सांगा, और राणा प्रताप, राणा महाराणा प्रताप, ये सारे बहुत बड़े बड़े नाम इसी डायनेस्टी में आए थे, मेवाड़ की डायनेस्टी में। तो चलिए इसको तो हमने डिस्कस कर लिया। अब हम थोड़ा बहुत पहले कुछ एमसीक्यूज कर लेते हैं और फिर rajputs का जो राइज हुआ और जो डिक्लाइन हुआ उसके बारे में देखेंगे। What was the primary cause that led to the tripartite struggle among the major powers in India? तो इसके पीछे क्या रीजन था? Control over Nalanda university, control over Kannauj, religious conflicts, trade dominance in the Deccan. तो इनमें से अगर देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट जैसा मैंने आपको बताया था, कंट्रोल ओवर कन्नौज, कन्नौज के लिए control. Which dynasty was founded by Gopala in 750 and had its capital at Mudagiri Munger in Bihar? तो मुंगेर में जो बिहार में किसकी कैपिटल थी? पालास की कैपिटल थी, ठीक है, पालास की। और ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। चलिए, who among the following revived Nalanda university and established Vikramshila university? तो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को किसने रिवाइव करा था? धर्मपाल ने। किसने रिवाइव करा था? धर्मपाल ने रिवाइव किया था। Which dynasty is also known as Gurjara Pratiharas and had rulers like Mihir Bhoj known for adopting the title Adivaraha? तो ये मिहिर भोज जो थे बहुत इंपॉर्टेंट रूलर, ये कौन से डायनेस्टी से थे जिनको गुज्जर प्रतिहारास के नाम से भी, तो इसमें कहीं ना कहीं आपको आंसर ऑलरेडी दिख ही गया कि गुज्जर प्रतिहारास, ये थोड़ा सा छिपा रहना चाहिए था, यहाँ एमसीक्यूज में थोड़ा प्रॉब्लम आ गया, नहीं तो वैसे तो ये क्वेश्चन वेरी गुड क्वेश्चन है। ये आपको आदिवराह का टाइटल मिहिर भोज ने लिया था। Who founded the Rashtrakuta dynasty establishing it capital at Malkhed in Karnataka? Malkhand या फिर मालखेड़ में किसकी कैपिटल बनाई थी, तो किसने फाउंड किया था? तो दांती दुर्ग ने किया था। किसने किया था? दांती दुर्ग ने। किसने किया था? दांती दुर्ग में। ये दोनों रूलर्स राष्ट्रकूटास के रूलर है, ये पाला रूलर है। Which Rashtrakuta ruler was responsible for the construction of rock cut temple at Kailash at Ellora? तो Krishna one, Krishna one. Danti Durga was the founder of Rashtrakuta dynasty. तो ये आपको कहीं ना कहीं समझ आया होगा इंपॉर्टेंट जो हमारे क्वेश्चंस थे। चलिए अब हम थोड़ा बहुत डिस्कस यहाँ और कर लेंगे सैलिएंट फीचर्स क्या कह रहे हैं राजपूत किंगडम के। तो limited invasions isolated from foreign contact, कहीं ना कहीं राजपूत ने इन्वेजन्स नहीं करे और ये अपने में ही कन्फाइंड रहे, relatively free from invasions but lost foreign connections. इनके अंदर जो कास्ट सिस्टम था वो बहुत रिजिड कास्ट सिस्टम था, जिसके कारण सोशल मोबिलिटी बहुत ज़्यादा इम्पेक्टेड हुई, ठीक है, और एक रूढ़िवादा सोच वहाँ पर जनरेट हुई, जैसे कि सती प्रैक्टिस होना, ये बहुत ज़्यादा वहाँ पर प्रेवलेंट थी। किसमें? राजपूत किंगडम्स में। जो भी राजपूत रूलर्स थे उनके प्रजा के अंदर भी और मेनली हाई कास्ट में सती को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किया जाता था। Proud warrior culture, that is what we talk about मेवाड़ डायनेस्टी, ठीक है। तो मेवाड़ डायनेस्टी ऐसी थी कि जिसमें महाराणा प्रताप जैसे महान शासक ने जन्म लिया। इन्होंने घास की रोटी को खाना पसंद किया, परंतु जो बाहरी शासक थे उनके अंदर अपने आप को सम्मिलित करना पसंद नहीं किया, स्वीकार नहीं किया। तो वैसे ही एक रूलर थे महाराणा प्रताप, और उनके जो भी पीछे से इनके जो पूर्वज थे वो भी कहीं ना कहीं ब्रेव रूलर्स थे। तो Rajputs were known for their pride in being warriors, maintained a hospital nature, hospitable nature despite their warrior ethos. Cultural क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस रही, तो यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे टेम्पल्स और फोर्ट्स बनाए, जैसे कि सन टेम्पल इन कोणार्क। तो ये सवाल भी आ जाता है कि सन टेम्पल कहाँ पर है, तो ये आप बच्चों को याद रखना है, Konark Orissa. Lingaraj temple Bhubaneswar Orissa, Lingaraj temple. Khajuraho in Madhya Pradesh, Jagannath temple in Puri, Dilwara temple in Mount Abu. ये सारे टेम्पल्स आपको बिल्कुल याद रखना है माइंड में। तो अगला आता है कॉजेज ऑफ राजपूत डिक्लाइन। सबसे बड़ा जो रीज़न आप बोल सकते हो लैक ऑफ यूनिटी, ठीक है, और दूसरा फॉर साइटेडनेस नहीं था इनके अंदर, मतलब ये सब दूर की सोच के नहीं चलते थे। दैट्स वाई rajputs कहीं ना कहीं उनका डिक्लाइन होने का एक रीज़न रहा। दूसरा रीज़न आप बोल सकते हो रिजिड कास्ट सिस्टम, क्योंकि इसके कारण क्या होता है कि मोबिलिटी नहीं आ पाई, सोशल मोबिलिटी दब सी गई। Then third, defensive military organisations, इनकी जो भी मिलिट्री स्ट्रेटजीज थी या ऑर्गेनाइजेशंस थी वो बहुत ज़्यादा डिफेंसिव थी, और इन्हीं के कारण, इन्हीं फैक्टर्स के कारण इनका डिक्लाइन होता है और डाउनफॉल हो जाता है राजपूत किंगडम्स का, despite their valour and cultural contributions. And that's all for today. Thanks a lot for watching our this lecture on tripartite struggle. आज हमने जो कर, कवर किया Tripartite struggle और राजपूत किंगडम, ठीक है। अगर आपको बेचा हमारा बैच ज्वाइन करना है, कुछ भी ज्वाइन करना है, तो आप इस नंबर पे हमें मैसेज कर सकते हैं। ये हमारा ईमेल आईडी है, इस पर आप कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है वो पूछ सकते हैं। Telegram चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको फ्री मटेरियल वहाँ मिल जाएगा। That's all for today. Thanks a lot for joining. Please इसको लाइक करें, शेयर करें।